दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के final playing 11, pitch report, players update, player matchups, player और Team Prediction और Fantasy Team के बारे में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि हम आपको डेली क्रिकेट न्यूज, फैक्ट्स और अपडेट्स देने वाले हैं। इंग्लैंड वर्सेस न्यूजीलैंड की मैच 5 अक्टूबर को दोपहर 2 बजे नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला जाने वाला है। अब बात करते हैं वेन्यू के बारे में। अहमदाबाद में सबसे बड़ी बाउंड्री 80 मीटर्स की है और सबसे छोटी बाउंड्री 58 मीटर्स की है। इस स्टेडियम के पिच बैट्समैन के लिए मददगार साबित हो सकती है। इस स्टेडियम में ओडीआई की एवरेज स्कोर दो सौ उनचास रन है और यहाँ पे आउटफील्ड काफी तेज होने के कारण रन बनाने में भी आसानी होती है। हालांकि शुरुआत में अगर तेज गेंदबाजों की लाइन लेंथ अच्छी रही तो गेंदबाज भी कुछ फायदा उठा सकते हैं। मैच में आगे बढ़ने के साथ स्पिनर्स को थोड़ा बहुत मदद मिलना शुरू हो जाता है और इस स्टेडियम में टीम टॉस जीतकर पहले बैटिंग करना ज्यादा पसंद करती है, क्योंकि बाद में गेंदबाजों को थोड़ा बहुत मदद मिलने लगती है। इस ग्राउंड का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर दो सौ उनचास रन का है और सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर दो सौ पंद्रह रन का है। हाईएस्ट टोटल की बात करें तो साउथ अफ्रीका ने तीन सौ पैंसठ रन दो विकेट्स के नुकसान पे बनाए और पचास ओवर्स में। लोएस्ट टोटल की बात करें तो जिम्बाब्वे ने पचासी रन ही बनाए दस विकेट के नुकसान पे। यहाँ पे इस ग्राउंड पे पहले बैटिंग करने वाली टीम तेरह मैचेस में से चौवन परसेंट जीती है और दूसरी बैटिंग करने वाली टीम छियालीस परसेंट जीती है। साथ ही आ, इस ग्राउंड पे लास्ट कुछ मैचेस में पेसर्स ने उन्यासी विकेट्स लिए हैं और स्पिनर्स ने इकसठ विकेट्स लिए हैं। दोस्तों आपने अभी तक हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि बहुत कुछ आप मिस कर रहे हैं, क्योंकि वहां जो मैचेज यहां छूट जाते हैं हम वहां कवर कर लेते हैं और उसका वीडियो हम दूसरे चैनल पे डालते हैं। दूसरे चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी है क्योंकि वहां पर आपको मैच के अपडेट्स मिलते रहेंगे, तो प्लीज जाकर उस चैनल को सब्सक्राइब करें। अब बात करते हैं दोनों टीम्स के प्लेइंग इलेवन के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इंग्लैंड की। Jonny Bairstow, David Malan, Joe Root, Ben Stokes, Jos Buttler, Moeen Ali, Liam Livingstone, Sam Curran, Adil Rashid, Mark Wood, Reece Topley. इस टीम में जॉनी बेयरस्टो और डेविड मलान ये दोनों इंग्लैंड के लिए पहले ओपनिंग करेंगे और बाद में तीन नंबर पे जो रूट और बेन स्टोक्स और जॉस बटलर टीम में फिनिशर का रोल निभाएंगे। अब बात करते हैं न्यूजीलैंड की। Will Young, Devon Conway, Tom Latham, Daryl Mitchell, Glenn Phillips, Mitchell Santner, Jimmy Neesham, Rachin Ravindra, Trent Boult, Lockie Ferguson और ईश सोढ़ी। इस टीम में will young और डेविड कॉनवे ये न्यूजीलैंड के लिए ओपनिंग करेंगे। बाद में तीन नंबर पे टॉम लेथम और डेरियल मिचेल और ग्लैन फिलिप टीम में फिनिशर का रोल निभाने वाले हैं। ये प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन है, इसमें कुछ भी बदलाव होते हैं तो इसकी अपडेट आपको हमारे Telegram Channel पे मिल जाएगी। चैनल के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। अब बात करते हैं टीम्स के हेड टू हेड कंपेरिजन के बारे में। लास्ट टेन मैचेस में इंग्लैंड ने सेवन मुकाबले जीते हैं और न्यूजीलैंड ने तीन मुकाबले जीते हैं। अब बात करते हैं टीम्स के फॉर्म की, तो इंग्लैंड ने पांच मैचेस में पांच मैचेस जीते हैं और न्यूजीलैंड ने लास्ट फाइव मैचेस में से चार मैचेस अपने नाम किए हैं। अब दोनों टीम्स के हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो first inning England batting David Malan 114 ball पे 127 रन और जॉस बटलर 31 बॉल पे 36 रन बनाए। न्यूजीलैंड बॉलिंग रचिन रविंद्र ने 10 ओवर्स में 60 रन देकर 4 विकेट्स और डेरियल मिचेल ने 7 ओवर्स में 40 रन देकर 2 विकेट्स लिए थे। Second inning New Zealand batting Rachin Ravindra ने 48 बॉल में इकसठ रन और हेनरी निकोलस ने 48 बॉल में 41 रन बनाए थे। इंग्लैंड बॉलिंग मोइन अली ने 10 ओवर्स में 50 रन देकर 4 विकेट और डेविड विली ने 6 ओवर्स में 28 रन देकर एक विकेट लिया था। अब बात करते हैं इस वेन्यू में लास्ट कुछ मैचेस के बारे में। वेस्ट इंडीज वर्सेस इंडिया, इस मैच में इंडिया ने पहले बैटिंग की और दो सौ छप्पन रन बनाए, 10 विकेट्स गंवा दिए। वेस्ट इंडीज इस टोटल का पीछा करते हुए एक सौ उनहत्तर रन ही बना पाई 10 विकेट खोकर और इस मैच में स्पिनर्स ने 5 विकेट्स लिए थे और फास्ट बॉलर्स ने 15 विकेट चटकाए थे। इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज, इस मैच में इंडिया ने पहले बैटिंग की, दो सौ सैंतीस रन का स्कोर किया, 9 विकेट के नुकसान पे। वेस्ट इंडीज इस टोटल का पीछा करते हुए एक सौ तिरानवे रन पे ऑल आउट हो गई और इस मैच में स्पिनर्स ने 5 विकेट्स लिए और फास्ट बॉलर्स ने 13 विकेट चटकाए। इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज, इस मैच में वेस्ट इंडीज ने पहले बैटिंग की, एक सौ छिहत्तर रन बनाए, 10 विकेट्स गंवाए। इंडिया ने इस टोटल का पीछा किया और एक सौ अठहत्तर रन बनाकर 4 विकेट पे ही मैच को जीत लिया और इस मैच में स्पिनर्स ने 8 विकेट्स लिए थे, फास्ट बॉलर्स ने 5 विकेट्स लिए थे। इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज, इस मैच में वेस्ट इंडीज ने पहले बैटिंग की, 260 रन बनाए और 5 विकेट्स गंवाए। इंडिया इस टोटल का पीछा करते हुए 244 रन बनाकर 10 विकेट पे बना पाई। इस मैच में स्पिनर्स ने 5 विकेट्स लिए, फास्ट बॉलर्स ने 9 विकेट्स लिए थे। ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड, इस मैच में ऑस्ट्रेलिया ने पहले बैटिंग की, 260 रन बनाए और 6 विकेट्स गंवाए। इस टोटल का पीछा करते हुए आ, इंडिया ने 261 रन बनाए और 5 विकेट पर ही इस मैच को जीत लिया। इस मैच में स्पिनर्स ने 5 विकेट्स लिए थे और फास्ट बॉलर्स ने 5 विकेट चटकाए थे। अब बात करते हैं सभी प्लेयर के स्टैट्स के बारे में। Jonny Bairstow thirteen zero six seventy three twelve, head to head matches 11, runs 546 and average 55। David Malan 127, 96, 54, 26, 2, head to head matches 3, runs 277, average 50, 92. Uh, Joe Root, uh, recent form 29, 4, 0, 6, 9, uh, head to head matches 25, runs 972, average 46. Uh, Ben Stokes, recent form 182, 152, 527, head to head matches 16, runs 671, average 555 and wicket 16. Jos Buttler, recent form 36, 38, 30, 72, 40, head to head matches 24, runs 702, average 41. Moeen Ali, recent form 3 plus 4 wicket and 12 plus 1 wicket, 33 plus 2 wicket, 1 plus 0 wicket, 2 plus 0 wicket. Head to head matches 10, runs 134, average 16, wickets 13. Liam Livingstone 28 plus 1 wicket, 11 plus 3 wicket, 95, 52 plus 0 wicket, do not bat. Head to head matches 4, runs 186, average 62, wickets 4. Sam Curran 20 plus 1 wicket, 3 plus 1 wicket, 42 plus 0 wicket, 23 plus 2 wicket, 33 plus 4 wicket. Head to head matches 3 runs 65, average 21, wickets 2. Adil Rashid 1 wicket, 2 wicket, 4 wicket, 2 wicket, 3 wicket. Head to head matches 14, wickets 18. Mark Wood recent form 0 wicket, 2 wicket, 0 wicket, 3 wicket. Head to head matches 9, wickets 9. Reece Topley 0 wicket, 2 wicket, 3 wicket, 0 wicket, 0 wicket. Head to head matches 4, wickets 5. New Zealand Will Young 70, 0, 58, 24, 12. Head to head matches 4, run 98, average 24. Devon Conway 7, 9, 14, 111, 138. Head to head matches 4 runs 141, average 47. Tom Latham 13, 3, 19, do not bat 59. Head to head matches 11 runs 321, average 32. Number 4 Daryl Mitchell 4 plus 2 wicket, 17 plus 0 wicket, 57, 118, 34. Head to head matches 4 runs 196, average 65, wickets 2. Glenn Phillips 25, 0 wicket, 72 plus 1 wicket, 2, 0 wicket, 39. Head to head matches 4 runs 99, average 33, wickets 1. Mitchell Santner 4 plus 1 wicket, 34 plus 0 wicket, 27 plus 1 wicket, 57 plus 1 wicket, 15 plus 0 wicket. Head to head matches 14 runs 337, average 37, wickets 13. Jimmy Neesham 11 plus 0 wicket, 17 plus 0 wicket, 36 plus 0 wicket, 2 plus 0 wicket, 16 plus 0 wicket. Head to head matches 3 uh, runs 56 and average 18, wickets 5. Rachin Ravindra 1 wicket, 0 wicket, do not ball, 61 plus 4 wicket, 28 plus 0 wicket. Head to head matches 4 runs 93, average 31, wicket 7. Ish Sodhi, recent form 0 wicket, 6 wicket, do not bat, 1 wicket, 1 wicket. Head to head matches 4 wickets 10. Lockie Ferguson 1 wicket, 1 wicket, do not ball, 1 wicket, 1 wicket. Head to head matches 4 wicket 6. Trent Boult 2 wicket, 0 wicket, do not ball, 5 wicket, 3 wicket. Head to head matches 14 wicket 27. अब बात करते हैं Fantasy Team के बारे में। दोस्तों सबसे पहले देखते हैं कि players, trump card, possible captain, vice captain, की प्लेयर्स। मैच में की प्लेयर्स हैं Liam Livingstone, Joe Root and Trent Boult, Devon Conway, Jos Buttler, Reece Topley and Daryl Mitchell. सबसे पहले बात करके लियम लिविंगस्टोन की, तो काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर हैं, आपको कुछ ओवर करा के दे सकते हैं। लियम लिविंगस्टोन ये लोअर ऑर्डर बल्लेबाजी भी करेंगे, अच्छे पिक हैं और फिनिशिंग का रोल भी निभाएंगे। पिछले मैच में पांच विकेट्स लेकर आ रहे हैं और रन भी बनाकर आ रहे हैं। जॉस एक अच्छे बैट्समैन हैं और काफ़ी बेहतर खेलते हैं। इन्होंने पिछले पांच मैचेस में ठीक ठाक प्रदर्शन किया है और न्यूजीलैंड के सीरीज में काफ़ी अच्छे फॉर्म में नजर आए थे, लास्ट में हिटिंग कर सकते हैं और विकेट कीपिंग के लिए भी अच्छे विकल्प हैं। आप देखते हैं हमारी fantasy team wicket keeper wicket keeping में हम सेलेक्ट करेंगे जॉस बटलर और डेविन कॉनवे को। ये दोनों प्लेयर हर मैच में अच्छे खासे पॉइंट्स देते हैं और काफ़ी अच्छे फॉर्म में। ये कंसिस्टेंट प्लेयर हैं, आपको मैक्सिमम टाइम अच्छा रन स्कोर करके देंगे और ये अच्छे करते दिख सकते हैं। खासकर डेविन कॉनवे एक अच्छी पारी की उम्मीद है इनसे। बैट्समैन बैटिंग में हम लेंगे जो रूट, बेन स्टोक्स और डेरियल मिचेल। ये तीन खिलाड़ी हमें बैटिंग सेक्शन में सबसे पहले बात करें तो बेन स्टोक्स मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं, लास्ट में हिटिंग कर सकते हैं और ये विकेट पे अगर हैं तो ये बहुत ही हीटर बल्लेबाज हैं। और आपको बता दूं कि एक रन की तेज पारी इन्होंने न्यूजीलैंड के मैच में आपने देखा होगा किस तरह से खेला होगा। जो रूट ये मिडिल ऑर्डर के बैटिंग में काफ़ी अच्छे हैं, हालांकि अभी रिसेंट में कुछ अच्छे परफॉर्मेंस नहीं निकले हैं, लेकिन एक अच्छे बल्लेबाज हैं, विश्व स्तरीय बल्लेबाज हैं, इसमें कोई दो राय तो नहीं है। डेरियल मिचेल की बात करें तो इन्होंने पिछले रन बनाए हैं पिछले मैचेस में और आप इनको पिक कर सकते हैं। ये टेक्निकल बल्लेबाज हैं और ये अच्छे विकल्प हो सकते हैं बैटिंग सेक्शन में। ऑलराउंडर की बात करें तो इसमें हम लियम लिविंगस्टोन को लेंगे, डैरियल मिचेल को लेंगे। लियम लिविंगस्टोन ये अच्छे पिक हो सकते हैं, ऑलराउंडर सेक्शन में अच्छे फॉर्म में हैं। लियम लिविंगस्टोन ये लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं और कुछ ओवर भी करा के देते हैं, तो एक अच्छी पारी के साथ साथ बॉलिंग में भी बेहतर कर सकते हैं। रचिन रविंद्र की बात करें तो ये पिच में पिछले कुछ पाँच मैचेज जो अच्छे इन्होंने खेले हैं वो काफ़ी काबिल तारीफ है और आखिर कुछ मैच में विकेट्स भी निकाल रहे हैं। बॉलर ट्रेंट बोल्ट, आदिल रशीद और मार्क वुड और राइस टोपली, ये गेंदबाज हम बॉलिंग सेक्शन में लेंगे। दस ओवर कराते हुए दिख सकते हैं। ट्रेंट बोल्ट काफ़ी प्रतिभाशाली गेंदबाज हैं, अधिकतर मैचों में विकेट निकाल कर देते हैं और ये अच्छे गेंदबाज हैं। और आपको बता दूं कि किसी भी पिच पे विकेट निकालने के दम रखते हैं। कुछ आखिरी मैचेस में अच्छे परफॉर्मेंस में इन्होंने दिखाया है। मार्क वुड ये काफ़ी अच्छे गेंदबाज है, डेथ में गेंदबाजी करते हैं और आपको विकेट निकाल कर दे सकता है। अधिकतम समय आपको विकेट निकाल कर देते हैं। अगर इनकी टीम फर्स्ट पारी में गेंदबाजी करे तो अच्छे पिक हो सकते हैं। रेस टोपली अच्छे पेसर्स हो सकते हैं अपनी टीम में, इस पिच पे विकेट निकाल सकते हैं तो एक डिफ़ॉल्ट चॉइस हो सकते हैं आपकी टीम में। लॉकी फर्ग्यूसन इनको हम टीम में तब लेंगे जब ये पहली पारी में गेंदबाजी करेंगे, क्योंकि उस समय की डेथ में ये गेंदबाजी करेंगे तो अच्छा विकेट निकाल सकते हैं। इनका इनके पास बहुत ही अच्छा खासा पेस है और जिसमें इनमें विकेट निकालने की क्षमता है। ये चार गेंदबाज हम बॉलिंग सेक्शन में लेंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन फिलहाल के लिए कैप्टन के लिए हम चूज करेंगे लियम लिविंगस्टोन और वाइस कैप्टन के लिए चूज करेंगे डेविन कॉनवे। दोस्तों हम इनमें चेंजेस तो करने वाले हैं, तो चेंजेस देखने के लिए हमारे Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कीजिए, लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अब बात करते हैं मैच विनर के बारे में। इंग्लैंड के जीतने के परसेंटेज सिक्सटी परसेंट है और न्यूजीलैंड के जीतने के परसेंटेज फोर्टी परसेंट है। मेरे हिसाब से न्यूजीलैंड इस मैच में बाजी मार लेगी। और आपको क्या लगता है कमेंट करके बताइए, इंग्लैंड या न्यूजीलैंड कौन मैच जीतेगा। दोस्तों आपको ये बताना चाहेंगे कि इस वीडियो की Fantasy Team हमने जो बनाई है वो सभी प्लेयर के लास्ट मैचेस के परफॉर्मेंस, उनके रिकॉर्ड, उनके स्ट्रेंथ, उनके वीक पॉइंट्स पे बनाई हुई है और ये हमारी फाइनल Fantasy Team नहीं होती है। हमारी फाइनल Fantasy Team टॉस के बाद हमारे ऑफिशियल Telegram Channel पे मिल जाएगी, जिसके लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। डेली ऐसे रिपोर्ट्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी दबा लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर भी करें। शुक्रिया।